चले खबरों में आगे बढ़ते हैं आज कोट में मनेश सिसोधिया की पेशी है आपको बता दे राउजवन्यू कोट में मनेश सिसोधिया को आज पेश किया जाएगा आज खत्म हो रही है सिसोधिया की नियाइक हिरासत शुराब घोटाले मामले में गिरफतार हैं सिसोधिया और आज राउ जवन्यू कोर्ट में मनिश सिसोधिया की पेशी होगी सिसोधिया की आज दिल्ली की एक अदालत ने कफित दिल्ली उत्पाद शुलक नीती घोटाले से संबदिद मनी लोंडरिंग मामले में आम आदमी पार्टी नेता मनिश सिसोधिया की न्याय खिरासत 18 अपरेल तक बढ़ा दी है पहले तो देखिए जब पिछली सुनवाई हु पेश किया जाएगा और पेश किये जाने के बाद विशेश न्याय धिश का वेरी बावेजा ने मनी सिसोधिया की न्याय खिरासत जब 18 अपरेल तक बढ़ाई थी लेकिन आज सवाल ये कि क्या अब सिसोधिया को आज राहत मिलेगी या फिर न्याय खिरासत एक बढ़ा दी जाएगी देले श्राब खोटाले से संबंदि मनी रोडरिक मामले में नयाई खिरासत की आज समापती हो रही है क्योंकि 18 अपरल तक के लिए नयाई खिरासत बढ़ाई गई थी श्राब खोटाले मामले में सिसोधिया गिरफतार है कि कथित श्राब खोटाला मामला ऐसा जिसने आम आदमी पार्टी की मुश्किले बढ़ा दी है आम आदमी पार्टी के कई दिगज इसी मामले में जेल में हैं और सिसोधिया भी इसी मामले में गिरफतार किये गई थे